Welcome to study IAS. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि North India के अंदर जो leopards हैं उनका roadkill और उनकी extinction risk जो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की पूरी वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर किस तरीके से जो leopards हैं उनकी जान यहाँ खतरे पे है। यहाँ पे जो roadkill, इसका मतलब ये हो गया, मान लीजिए किसी भी कंजर्वेशन के बीच में से कोई रोड जाती है, या फिर यहाँ पे आप मान सकते हैं जो एनिमल हैं वो बाहर आ जाते हैं, या फिर किसी भी तरीके से जो एक्सीडेंट वाली बात होती है उसे देखने को मिला, मिलता है अगर वो, तो उसको हम कहते हैं वो roadkill पे आता है आपका। और extinction risk तो जैसा आप सभी जानते हैं, यहाँ पे पहले से ही leopards जो थे वो कम थे, उनके Numbers कम थे, और अब और ज़्यादा अगर ऐसे इंसिडेंट देखे जाते हैं तो इनके और नंबर जो हैं वो कम हो जाएंगे। लेकिन इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ये सारी बातें in the context with North India. Okay, मतलब कि North India के जो केसेस हैं उसके बारे में हम लोग आज की पूरी वीडियो में जो बातें हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे एक पेपर पब्लिश हुआ है, उस पेपर के बारे में लेंगे, उस पेपर की हर एक बात डिस्कस करेंगे। और अगर दोस्तों आप लोगों को कोई डाउट रहता है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। कोई सजेशन है आपका तो वो भी आप बता सकते हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में। ओके, अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ Unacademy की तरफ से। एयर टू आई है जागृति अवस्थी जी की, और ना ही केवल ये, पर टॉप ट्वेंटी में सेवन रैंकर, टॉप फिफ्टी में फिफ्टीन एंड ओवरऑल यहाँ पे वन सेवेंटी ज़्यादा बच्चों ने इस एग्जाम को क्रैक करा है। Unacademy आपको देता है top educator through guidance, comprehensive test series, high quality के मटेरियल, डाउट क्लियरिंग सेशन और कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज करवाया जाता है करंट अफेयर्स का। ओके, तो दोस्तों दस तारीख से यहाँ पे नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं सभी अपकमिंग ईयर्स के लिए। आप जाके यहाँ पे खुद को एनरोल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे इंडिया के टॉप एजुकेटर जो कि आपकी प्रिपरेशन में आपकी बहुत मदद करेंगे। बायलैंग्वेज और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में आपकी पढ़ाई होगी, तो जो मर्जी आप वो यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज दी जा रही है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट अभियान, जो कि हर दिन डेली स्टैटिक क्विज होगा, T twenty daily current affair की टेस्ट सीरीज होगी, और Unacademy Combat जो कि हर संडे ग्यारह बजे होता है। और इस बार सात नवंबर को ज्योग्राफी, साइंस एंड टेक का कॉम्बैक्ट होने वाला है, जहां पे आप लोगों को यहाँ पे एनरोल करना है और हमारा जो कोड है STUDY IAS उसे यूज़ करना है। ओके दोस्तों, और अगर आप लोग हमारा जो कोड है STUDY IAS उसे यूज़ करते हैं तो कोई भी कोर्स अगर आप लोग बाय करेंगे तो उस पर आप लोगों को यहाँ पे टेन परसेंट का तुरंत डिस्काउंट मिलेगा। जैसे ही आप हमारा कोड STUDY IAS वहाँ यूज़ करते हैं, तुरंत के तुरंत आप लोगों को यहाँ डिस्काउंट मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और देखते हैं कि किस तरीके से जो roadkill है और जो extinction है उसकी बात यहाँ हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों जो leopard है उसने यहाँ पे, या फिर आप कह सकते हैं जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार यहाँ पे देखा गया है कि 83% जो है उनका रिस्क बढ़ चुका है extinction का North India में। किस वजह से? roadkill की वजह से। यहाँ पे न्यू इंटरनेशनल study आई है जो कि यहाँ पे क्वांटिफाई करती है, बताती है कि किस तरीके जो थ्रेट देखे गए हैं रोड पर survival of animal population पूरे ही दुनिया भर के अंदर, मतलब कि ना ही केवल North India में, लेकिन दुनिया भर में यहाँ देखा गया है कि किस तरीके से जो रोड किल है उसकी वजह से जो पॉपुलेशन है कई सारे एनिमल्स की वो काफ़ी कम देखी गई है। लोग आप कह सकते हैं एनिमल मरते कम है उससे कि कोई शिकार कर रहे हैं उनका, क्योंकि वो तो अब लगभग हर जगह बंद कर दिया गया है। लेकिन इस तरीके जो इंसिडेंट होते हैं, जो इस तरीके के एक्सीडेंट होते हैं, उस वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंशन जो है वो देखा गया है। ओके, ये जो स्टडी है ये पब्लिश हुई है journal Global Ecology and Biogeography के अंदर। ओके, आप जाके इसे यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, अगर आप लोगों को मन है पढ़ने का तो आप पढ़ भी सकते हैं। ओके, जो leopard की पॉपुलेशन है North India के अंदर वो हाईएस्ट रिस्क पे है अमंग फोर एनिमल। चार और एनिमल हैं जिन्हें पाया गया है कि वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल एक्सटेंशन के आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं बिल्कुल लेवल पर हैं। पचास साल, अगले पचास साल में बताया जा रहा है कि ये ऑब्जर्व करा है कि जो रोड किल है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, ओके, या फिर बढ़ जाएगा। ये सारी बातें जो हैं ये बताई गई हैं उस स्टडी के अंदर। साथ ही साथ दोस्तों जो यहाँ पे maned wolf हैं या फिर जितनी यहाँ पे लिटिल spotted cat होती हैं, दोनों ही जो दोनों ही हैं ये Brazil की, ये और जो Brazil के यहाँ पे जो brown hyena है, सॉरी जो आपके brown hyena है साउथ southern Africa के वो, और इन लोगों को भी यहाँ पे सेम ही रिस्क देखा गया है। यहाँ पे भी आप मान सकते हैं इन्हें भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिली है। 83% यहाँ पे रिस्क जो है वो बढ़ चुका है। स्टडी के अनुसार North India के अंदर जो leopard की पॉपुलेशन है वो एक्सटेंड हो रही है 33 ईयर्स पर, और ये सारी बातें जो हैं वो इस टेबल में आप लोगों को अच्छे से पता लग जाएंगी। Leopard की बात करें North India के अंदर तो जो रोड किल है उसकी वजह से 19.9% हुए हैं और इसकी जो एक्सटेंशन की प्रोबेबिलिटी है वो बताई जा रही है 83%। टाइम बताया गया है 33 ईयर्स का। जो maned wolf हैं Brazil के अंदर उनकी आप कह सकते हैं रोड किल की वजह से 36.4% यहाँ पे जो है वो किल हुए हैं और 34% यहाँ पे जो उनकी प्रोबेबिलिटी है एक्सटेंशन की वो बताई जा रही है, और जो टाइम है वो बताया जा रहा है 30 साल का। लिटिल spotted cat जो है Brazil की वो उनका बताया जा रहा है रोड किल पॉपुलेशन है 20 से लेकर 27% तक की, और प्रोबेबिलिटी extinction की जो है वो 75% तक है, मतलब कि 0 से 75% तक उसकी आप कह सकते हैं एक्सटेंशन की प्रोबेबिलिटी है। और जो टाइम बताया जा रहा है वो बताया जा रहा है 36 साल के अंदर। ओके, brown hyena जो southern Africa के हैं उनकी बताई जा रही है रोड किल पॉपुलेशन 6 से 43% तक की, और एक्सटेंशन लगभग 100% यहाँ बताया जा रहा है 0 से लेकर 21 साल तक। मतलब कि brown hyena जो है वो आप मान सकते हैं 21 साल के अंतर या फिर आप कह सकते हैं 21 साल तक यहाँ पे बिल्कुल तरीके से एक्सटेंट हो जाएंगे अगर इस तरीके की जो आप कह सकते हैं रिपोर्ट हमें देखने को मिलती है, अगर इस तरीके के जो एक्सीडेंट हैं वो हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। काफ़ी और भी यहाँ पे स्पीसीज़ हैं जो कि वल्नरेबल है रोड किल पे, जैसे कि आपकी साउथ इंडिया की जो लायन टेल्ड मैक्यू है वो हो गए, स्लोथ बियर हो गए साउथ इंडिया के, अमूर टाइगर हो गए जो कि आप कह सकते हैं गोवा, एंटीलोप हैं तिब्बत के, आपके वाइल्ड याक हो गए तिब्बत के, और अफ्रीकन लायन हो गए। ये सारे आप कह सकते हैं रोड किल की वजह से भी और ज़्यादा वल्नरेबल देखने को मिले हैं।
ओके, और भी आप कह सकते हैं यहाँ पे जो मेन यहाँ पे आप कह सकते हैं पॉपुलेशन पाई गई है जो कि काफ़ी हाईली वल्नरेबल हैं, उनके अंदर आते हैं आपके मकाका सिलेनस मतलब कि लायन टेल्ड मैक्यू, ये हो गए, और आपके स्लोथ भी है जैसा कि आपको बताया मैंने, दोनों ही साउथ इंडिया के। ओके, जो अभी इस टाइम पे एग्जिस्टिंग रोड किल का डेटा है वो बताया जा रहा है 392 मैमल स्पीसीज का छः कॉन्टिनेंट के अंदर। और जो यहाँ पे रिसर्चर्स थे उन्होंने ये पाया है कि ये जो पूरी कैलकुलेशन करवाई गई है ये उनकी पॉपुलेशन डेंसिटी पे, जो रोड किल के रेट्स हैं उन पे, सेक्सुअल मैच्योरिटी एज पे और उनकी जो लीटर साइज़ है उस पर। तो जो रिसर्च हुई है वो तो बढ़िया तरीके से हुई है और जो बातें निकल के आई हैं वो काफ़ी आप कह सकते हैं यहाँ पे चिंताजनक बातें हमें पता लगती हैं। ओके दोस्तों, North India के अंदर जो आपके leopard पॉपुलेशन है उस स्टडी में पाया गया है कि उत्तराखंड राजाजी नेशनल पार्क जो है, हरिद्वार कंजर्वेशन एरिया है, वो जो कवर करता है वहाँ पे एटलीस्ट 20% पॉपुलेशन जो है वो रोड किल की वजह से मारी गई है और उन्हें मतलब ख़त्म हो गई है। और वहाँ पे अब तक जो रिस्क है लोकल एक्सटेंशन का वो 10% और ज़्यादा बढ़ चुका है, मतलब कि लगभग 20% तो मार दिए गए रोड के लिए वजह से और 10% जो है और अब आप मान सकते हैं कि जल्दी वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। ओके, और ये जो बातें बताई जा रही हैं ये हमारे North India के अंदर बताई जा रही हैं। एंड लास्ट दोस्तों, ये जो आप कह सकते हैं यहाँ पे रिजल्ट आया है इस स्टडी का, ये आप कह सकते हैं इंप्लीमेंटेशन हुआ था यहाँ पे mammalian conservation and road mitigation world wide. और यहाँ पे जो एनालिसिस आया था वो आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अटेंशन आई सब सहारन अफ्रीका में और साउथ ईस्टर्न एशिया के ऐसे रीजन में जहाँ पे जो रोड्स है आप कह सकते हैं वो काफ़ी बड़ा आप कह सकते हैं रोल प्ले करती है कि जिस तरीके से यहाँ पे जो मैमल है उनके बायोडाइवर्सिटी पे ख़त्म करने पे। और जो एरियाज वहाँ बताया जा रहा है फ्यूचर में जहाँ पे रोड डेवलपमेंट होगी और रोड जो मिटिगेशन होंगे उन्हें बहुत ध्यान रखना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि और ज़्यादा रोड बना दें और ज़्यादा वहाँ लोग आ जाएँ और जो पॉपुलेशन है वो जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाए, तो इस बात को भी ध्यान रखना पड़ेगा। जो यहाँ पे international union for conservation of nature है आई यू सी एन, उसने यहाँ बताया है कि जो 10 स्पीसीज़ हैं, मैमलियन स्पीसीज़ हैं, वो उनके लिए रोड के जो है वो काफ़ी थ्रेट बड़ा देखने को मिला है और आप मान सकते हैं कि वो अभी बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हमें यहाँ पता लगती हैं। ओके, तो ये सारी बातें थी रिपोर्ट के अंदर। I hope कि आपको पता लग गया होगा। शॉर्ट वीडियो थी पर इंपॉर्टेंट वीडियो थी इसलिए कवर करवा दी गई है। ओके, अगर आपके भी कोई डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।